नमस्कार, द Express न्यूज़ में आपका स्वागत है। खबर उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ से है। कोहंडौर थाना अंतर्गत गहरौली गांव में महिला ने एक दबंग पर घर में आग लगाकर महिला को परिवार समेत जिंदा जलाने का प्रयास करने का आरोप लगाया है। महिला का कहना है कि दबंग व्यक्ति आए दिन उसके घर का नुकसान करता है। आज जब उसका पूरा परिवार सो रहा था तो उसने आकर मकान में आग लगा दी। जब आग की लपटें उठीं तो परिवार की आंख खुल गई और उन लोगों ने भागकर अपनी जान बचा ली। महिला रेनू वर्मा पत्नी नंदलाल निवासी गहरौली थाना कोहंडौर जनपद प्रतापगढ़ की निवासी है। उसका कहना है कि शैलेश वर्मा पुत्र कल्लू वर्मा निवासी मलाक काधरपुर उन्हें परिवार समेत जिंदा जलाने की धमकी देता रहा है। इसी कड़ी में उसने ये आग लगाई, जिसमें महिला का परिवार तो सौभाग्य से बच गया, लेकिन पूरी गृहस्थी राख हो गई। रेनू वर्मा का कहना है कि शैलेश उसके पहले भी उसके घर में इस तरह की हरकतें कर चुका है, लेकिन शिकायत के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसके चलते मनबढ़ हुए आरोपी ने आखिरकार उनके घर को आग लगा दी। आग लगाने की सूचना पर यूपी डायल 112 मौके पर पहुंची। पीड़ित ने इस मामले की लिखित शिकायत स्थानीय थाने में भी दी है। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
हाँ, आपके साथ ये बार बार होता है। कभी आग लग जाती है, कभी आपके खेत में उखाड़ देते हैं, कभी आपको जान से मारने की धमकी मिलती है, तो ये कैसे होता है?
बार बार वो धमकी देत हन कि हम तोका जला देबै तोहार घर परिवार हमरे नात बात के सबके गरियावत हन जगह जगह फ़ोन करत हन हमरे घरे कई बार आ चुके हैं।
कौन है वो कौन है?
शैलेश मलाक का।
अच्छा, आपने तो कई बार
भैंसी के पगहा काट दे रहन प्याज उखाड़ डालेन गेहूँ सब चीज़ मारे नुकसान के पूरी खेती धई देहन।
जी, तो आपके साथ कई बार हो चुका है।
हाँ कई बार हो चुका है।
और आपने थाने में अप्लीकेशन दिया था?
अप्लीकेशन दिया था कुछ नहीं हुआ।
कितने बार दिया था?
एक वो तो अब की बार चौबीस को दिया था और दो बार हो गया।
अच्छा, तो सौ नंबर आई थी पुलिस?
तीन बार हो गया। हाँ सौ नंबर ले गया था।
अभी रात में जब आग लगी
सौ नंबर आया था।
सौ नंबर को फ़ोन किए थे आपने?
हाँ किए थे।
तो क्या किया उन्होंने?
वो देख के बोले कि सुबह आना एफ़ I R लिखाना।
अच्छा, तो जब पिछली बार अप्लीकेशन दिया था आपने तो कुछ कार्रवाई हुई थी कि नहीं?
कार्रवाई दरोगा गए थे मगर पाए नहीं उसको। बोले कि वो मिल नहीं रहा है।
अच्छा, दरोगा ये बोले कि वो मिल नहीं रहा है।